गुरुजी मेरा प्रश्न ये है कि जैसे कैंची धाम सरकार में अभी विराट कोहली गए थे और जिस तरीके से उनके जाने के बाद जैसे भीड़ उमड़ी है, तो आपको ऐसा नहीं लगता है कि अपने धर्म को, अपने धर्म की रक्षा के लिए इन लोगों की हमें आवश्यकता पड़ेगी, जितने बॉलीवुड स्टार है या जो क्रिकेटर है, जिनका नाम है, जिनकी टीआरपी है, तो उसमें भी हमें इनको शामिल करना चाहिए?
ज्योति, बहुत अच्छा सवाल है और मुझे लगता है वर्तमान परिप्रेक्ष्य में और पूर्व में भी आ, स्टार कितने होते थे, गिने चुने होते थे, या वो उद्योगपतियों में हो, समाज सेविकों में हो, या वो राजनीतिज्ञों में हो, और या वो खिलाड़ी में हो, या वो फिल्मी दुनिया में हो, कितने होते, गिने चुने होते हैं। आज लगभग हमारे देश की आबादी सवा सौ, डेढ़ सौ करोड़ के, एक सौ पच्चीस करोड़ के, तीस करोड़ के आसपास है। उसमें स्टार कितने हैं जिनको हम अंगुलियों पे गिन सकते हैं। निसंदेह इनको इनको भी भगवान का अंश प्राप्त है। भगवान तो हम सभी को, हम लोगों का भगवान का अंश है, पर हमें लगता है जैसे आज देश में आचार्य हम कितने हैं, तो सात आचार्य हैं, दो बड़े आचार्य हैं, मैं और पूज्य अवधेशानंद जी, दो बड़े आचार्य हैं, बाकी हमारे पांच और आचार्य हैं। लेकिन आ, उसी प्रकार जो भारत में बड़े लोग हैं, बड़े लोग हैं जिनके पास टीआरपी है, जिनके पास पब्लिक है, जिनके पास खूब भीड़ है, जिनको जिनके आने मात्र से लाखों लोग उमड़ पड़ते हैं, ऐसे दो देश में कम लोग हैं। मैंने संदेह बहुत अच्छा विषय है और मैं चाहूँगा कि ऐसे स्थानों पर इन लोगों का आवागमन बने जिससे कि आने वाले श्रद्धालुओं को एक मार्ग मिल सके।
जी, क्योंकि युवा अट्रैक्शन और ज़्यादा इनको, इनकी तरफ देख के ज़्यादा होता है।
देखो हो, हाँ बिल्कुल, होता क्या है कि बड़े बड़े हमारे यहाँ जहाँ बड़े बड़े लोग जाते हैं वहाँ छोटे लोग स्वतः जाने लगते हैं।
ज़रूर जाते चले
आज गंगा के प्रति, गाय के प्रति, राष्ट्र के प्रति, आज अयोध्या की जो वित्तीय वित्तीय व्यवस्था है, काशी विश्वनाथ जी की जो वित्तीय व्यवस्था है, केदारनाथ जी की जो वित्तीय व्यवस्था है, उज्जैन महाकाल की जो वित्तीय व्यवस्था है, बद्रीनाथ धाम जी की जो वित्तीय व्यवस्था है, विंध्याचल देवी की जो वित्तीय व्यवस्था है, वो लाख गुना, हजार गुना, सैकड़ों गुना बढ़ा। किसके जाने से? प्रधानमंत्री जी के जाने से। किसके जाने से? प्रधानमंत्री जी के जाने से। प्रधानमंत्री जी के जाने से आ, काशी विश्वनाथ जी में जो आय सौ गुना था वो हजार गुना हो गया।
महाकाल में जो सौ गुना था वो हजार गुना हुआ। इसलिए मैं विराट कोहली को बधाई देना चाहूँगा कि उन्होंने नीम करोली बाबा का दर्शन करके, नीम करोली दर्शन करके, नीम करोली स्थान की जो प्रतिष्ठा थी वो तो थी, उसमें और वृद्धि लाई, उस प्रत-, उस प्रतिष्ठा को उन्होंने बढ़ाया। जैसे कल हमारे यहाँ कंगना रणावत आ रही हैं, हमारे यहाँ कल कंगना रणावत आ रही हैं, माई का दर्शन करेंगी, पूजन करेंगी, उसकी अपनी दिनचर्या होगी छोटी सी। मुझे लगता है कि भारतीय परंपराओं में ऐसे लोग जब आएंगे जो धर्म को मानते हैं, मंदिर में कौन आएगा? जो धर्म को मानते हैं। महात्माओं के पास कौन आएगा? जो सनातन परंपरा को मानते हैं, जो संत को मानते हैं, गुरु परंपरा को मानते हैं, संस्कृति को मानते हैं, संस्कार को मानते हैं। नहीं तो आ, बाकी अन्य जो लोग हैं वो क्यों आएंगे? जो हमारे धर्म को नहीं मानने वाले लोग हैं। मैं किसी धर्म की बात नहीं करूंगा, मैं किसी की व्यक्तिगत व्यक्ति की बात नहीं करता हूँ, मैं तो उसकी बात करता हूँ जो सनातन परंपरा को मानता है, धर्म को मानता है, नीति को मानता है, न्याय को मानता है, दर्शन को मानता है, गुरु परंपराओं को मानता है, चरण चरण स्पर्श को मानता है, भगवान के दर्शन की महत्ता को जानता है, गंगा आचमन की जल की महत्ता को समझता है, गुरु मंत्र की दीक्षा का महत्व समझता है, माला की बात, माला का महत्व समझता है और भोजन प्रसाद का महत्व समझता है। उनके बड़े, इन बड़े लोगों के, धार्मिक लोगों के मंदिरों में, मठों में आने से निसंदेह परंपरा बढ़ती है, परंपरा बढ़ती है। तो इसलिए मुझे लगता है इनको आना चाहिए और इनके आने का आ, किसी में भी किसी प्रकार का कोई प्रतिशोध नहीं रहना चाहिए। उत्साह का उत्साह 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 उत्सव का माहौल रखना चाहिए और उत्साह रहना चाहिए। जो जैसे हर समय तो इनके पास समय नहीं होता। अब जैसे हम लोग आचार्य हैं, हमें हर व्यक्ति कोई कहे हमारे घर आ जाओ, हमारे घर आ जाओ, तो नित्य संभव नहीं है। तो मुझे लगता है कि अगर किसी के घर में हमारा आना जाना एक दिन हुआ या एक दिन दो दिन हम उस घर में गए तो निसंदेह उत्सव उत्साह रहनी चाहिए। तो इसलिए अगर हमारे आश्रम में कोई आता है तो अतिथि तो वह ही हमारे यहाँ, मातृ पितृ देवो भव, आचार्य देवो भव, अतिथि देवो भव। हमने एक संज्ञा और दिया है, एक शब्द हमने और जोड़ा है, परस्पर देवो भव, परस्पर देवो भव। हम किसी से कभी ईर्ष्या द्वेष न करें, हम दूसरे को, हर एक व्यक्ति एक व्यक्ति को अपना माने। इसलिए अगर हमारे यहाँ कोई अतिथि आता है तो हमें उसका स्वागत करना चाहिए, उसका वंदन करना चाहिए और जितनी हमारी सामर्थ्य है उसके अनुसार उसका स्वागत करना चाहिए, उसके अनुसार उसका वंदन करना चाहिए। निस्संदेह उनके आने से आश्रम की प्रतिष्ठा बढ़ेगी, घटेगी नहीं।
हाँ, जो अन्यायी आदमी हैं, अधर्मी लोग हैं, पापी लोग हैं, हिंसक लोग हैं, जो अहिंसा को नहीं मानते हैं, सदाचार को नहीं मानते हैं, सद्विचार को नहीं मानते हैं, सद्व्यवहार को नहीं मानते हैं, सत परंपराओं को नहीं मानते हैं, सनातन धर्म को नहीं मानते हैं, सनातन संस्कृति को नहीं मानते हैं, सनातन संस्कार को नहीं मानते हैं, सनातन संवेदना को नहीं समझते हैं, उसके आने से आश्रम की परंपरा घटेगी, आश्रम की परंपरा घटेगी, आश्रम की प्रतिष्ठा घटेगी। और अगर ऐसा कोई मानने वाला है तो निसंदेह उसके आने से आश्रम की परंपरा बढ़ेगी, आश्रम की परंपरा बढ़ेगी। इसलिए मैं विराट कोहली को बधाई देना चाहता हूँ और आशीर्वाद देना चाहता हूँ कि उन्होंने नीम करोली बाबा का दर्शन करके नीम करोली बाबा, नीम करोली आश्रम का जो मान है, यान है, शान है, उसमें उसने और वृद्धि किया है, उसमें उसने उसको बढ़ाया है। निसंदेह उसको बाबा का आशीर्वाद, हनुमान जी का आशीर्वाद, संतों का आशीर्वाद उसे मिलना चाहिए और मिलेगा। ऐसा कभी भी समय आए तो मैं आपसे भी कहूँगा कि आप एक श्रेष्ठ बुद्धिजीवी हो, समझदार हो, एक सोशल वर्कर हो आप, और एक आप एनजीओ चलाती हो, आश्रय सोसाइटी नाम का एनजीओ है आपका, और आप एनजीओ चलाती हो तो उस एनजीओ के माध्यम से आप समाज सेवा को बल दो। किसी भी परिस्थिति में छोटा बड़ा कोई भी मिले उसकी सेवा करो, कोई असहाय प्राणी मिले उसकी भी सेवा करो, कोई अमीर व्यक्ति मिले अगर उसको तुम्हारी सेवा की आवश्यकता में पड़े तो निस्वार्थ भाव से उसकी सेवा करो। आप देखना निसंदेह आपका यश बढ़ेगा, आपकी कीर्ति बढ़ेगी, आपका मान बढ़ेगा, आपका सम्मान बढ़ेगा, और एक समय ऐसा समय आएगा कि आपका पद भी बढ़ेगा। आपका कद तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, लेकिन आपका पद भी बढ़ेगा। तो इसलिए मैं ऐसे लोगों को खूब सारा आशीर्वाद देता हूँ कि ऐसे लोग मठों में, मंदिरों में आ करके महात्मा का, उस आश्रम का, उस परंपरा का और इस व्यवस्था का जो परचम है उसको और उत्कृष्ट करते हैं, उसको बढ़ाते हैं, उसको लहराते हैं। इसलिए राष्ट्र ध्वज, भगवा ध्वज और धर्म ध्वज हमारी कभी झुकने ना पाए, उसमें इन स्टारों का बहुत बड़ा योगदान रहता है, रहना चाहिए।